महाराष्ट्र में लंबे अरसे से जारी सियासी घमासान का आज विधानसभा स्पीकर Rahul Narwekar ने एक समाधान दे दिया है। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं शिवसेना सांसद Priyanka Chaturvedi जी। प्रियंका जी, सबसे पहला रिएक्शन आपका, जिस तरीके का सोल्यूशन दिया गया है स्पीकर की तरफ से, उस पर आपकी, आपका और आपकी पार्टी का रिएक्शन।
सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन कुछ नहीं दिया गया है, जो किया गया है वो एक्सपेक्टेड लाइंस पे किया गया। जब सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला दिया कि जो चीफ व्हिप और फ्लोर लीडर का निर्णय लिया है वो गैर संवैधानिक है, गोज अगेंस्ट द शेड्यूल 10, और फिर ये निर्णय disqualification की जिम्मेदारी स्पीकर को दी गई। स्पीकर का काम होता है कि ट्राइब्यूनल जज की तरह बिहेव करें, पक्षपात ना करें। और जैसे अटल बिहारी वाजपेयी जी कहते थे, सत्ता आती है जाती हैं, बनती हैं बिगड़ती हैं, पार्टी बढ़ती हैं कम होती हैं, पर संविधान और देश सबसे ऊपर होना चाहिए। आज आपने उसी संविधान को दरकिनार कर दिया है। शेड्यूल 10 का जो हवाला देकर सुप्रीम कोर्ट ने आपको कहा था, आपने उसको ही खारिज कर दिया। आप ये कह रहे हैं कि चोर आकर चोरी कर ले आपके घर में, तो जो सामान चोरी हुआ है वो चोरों का होता है, ना कि जो जिसका ओनर है उसका होता है। तो ये गलत एक फैसला है। और आने वाले समय में जनता, जैसे उद्धव जी ने कहा, जनता जनार्दन डिसाइड करेगी। अब जनता के कोर्ट में ही लड़ाई लड़ेंगे। कुछ ही महीने रह गए हैं, कुछ ही समय रह गया है, अब जनता डिसाइड करेगी। तो आप सत्ता का बल इस्तेमाल कर लीजिए, आप धन बल इस्तेमाल कर लीजिए, आप एजेंसीज का इस्तेमाल करिए, आप क्योंकि आप पावर में हैं वह महाराष्ट्र में, आप उसका इस्तेमाल कर लीजिए। पर आप कोई भी पॉपुलैरिटी रैंकिंग्स देखिए, आपके खुद के चैनल पे जो सर्वेज होते हैं वो बताते हैं कि जितना ये गद्दार लोग हमारे खिलाफ काम करेंगे, जनता के विश्वास के साथ का, के खिलाफ काम करेंगे, उतना जनता उद्धव जी को और अपना करीबी मान रही है और उद्धव जी पे विश्वास जता रही है। तो वो आने वाला समय जनता के कोर्ट में डिसाइड होगा।
आप कह रही हैं कि एक्सपेक्टेड था, तो क्या निराशा है और अगला कदम क्या होगा?
नहीं, निराशा नहीं है। जैसे मैंने कहा एक्सपेक्टेड लाइंस पे है, तो ये एक्सपेक्टेड था, हमने सबने मेंटली हमें पता था क्या हो रहा है। आज एक ट्राइब्यूनल जज की भूमिका निभाने वाले स्पीकर दो बार मुख्यमंत्री के आवास पे पहुंचते हैं, वो मुख्यमंत्री जो खुद disqualification की रेस में है, तो ये क्या जताता है? फिर आप हवाला देते हैं इलेक्शन कमीशन ने ये कहा, इलेक्शन कमीशन ने वो कहा। इलेक्शन कमीशन का पहला वाला निर्णय जो पार्टी के सिंबल और पार्टी किसकी है उसको लेकर ही हमने चैलेंज किया हुआ है सुप्रीम कोर्ट में। दूसरा आप हवाला देते हैं 2018 का रिकॉर्ड नहीं है इलेक्शन, तो इलेक्शन कमीशन से पूछना चाहूँगी कि ए बी फॉर्म जो उद्धव बाला साहेब ठाकरे जी साइन करते थे, जिसके आधार पर एकनाथ शिंदे जीत कर आया, उनका बेटा जीत कर आया, वो 40 गद्दार जीत कर आए, वो ए बी फॉर्म कैसे आपने मान्यता दे दी? जो भी आपका ईमेल कम्युनिकेशन होता था शिवसेना के साथ, वो पार्टी लीडर के साथ होता था, विच इज़ उद्धव जी। और अगर आपको इंट्रा पार्टी डेमोक्रेसी नहीं लग रही थी और इन लोगों को दिक्कतें हो रही थी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से, तो आपने पहले जाकर सुप्रीम इलेक्शन कमीशन में क्यों नहीं अपनी बात रखी? तो ये सब जो है ना, ये इन हाइंडसाइट आप कैसे अपने गैर संवैधानिक तरीके से हमने सत्ता संभाली है, आप उसका इस्तेमाल कर आप कर रहे हैं। पर हमें एक्सपेक्टेड, लाइक ऐसे निराशा तो तब होती है जब जनता अगर हम पे विश्वास ना जताए। खुशी इस बात की है कि जनता भी देख रही है।
आपको लग रहा है कि जनता में विश्वास है। सियासी गलियारों में गाहे बगाहे आपके विपक्ष के लोग जो है वो कहीं ना कहीं ये बात भी कह रहे हैं कि शिवसेना इसके बाद खत्म हो जाएगी, तो क्या एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस भी लग रहा है आपको शिवसेना जो उद्धव बाला साहब ठाकरे हैं उसके लिए?
मैं आपको न्योता देती हूँ और उन सारे विरोधी लोगों को जो इस तरीके की बातें करते हैं, दो कौड़ी की बातें करते हैं और जो उनके दो रुपए के ट्रोल्स ट्विटर पे बात करते हैं, महाराष्ट्र आइए, महाराष्ट्र की जनता से बात करिए, फिर हमसे बात करिए। और दूसरी बात, महाराष्ट्र की जनता ने सिर्फ गद्दारी ही नहीं देखी, महाराष्ट्र की जनता ने महाराष्ट्र के खिलाफ काम देखे हैं। जो इंडस्ट्रीज़ महाराष्ट्र में आनी थी वो महाराष्ट्र से हटा हटा कर गुजरात जा रही है। जो रोज़गार महाराष्ट्र के युवाओं को मिलने चाहिए थे वो आज कहीं और जा रहे हैं। महाराष्ट्र के साथ इतने सारे प्रोजेक्ट्स जो होने थे वो कोल्ड शेल्फ में रख दिए गए हैं। सबसे इम्पोर्टेंट बात, जो भारतीय जनता पार्टी दूसरों को सर्टिफिकेट बांटती घूमती है, आज वो एनसीपी के साथ अलायंस में है और वो दो खास मेंबर्स जो अलायंस में हैं, एक है जो इकबाल मिर्ची के साथ प्रॉपर्टी का धंधा करते थे, याद है कौन है? दूसरा है वो सत्तर हज़ार करोड़ के घोटाले वाले, है ना, नेचुरली खराब पार्टी, उनके साथ। तो आइडियोलॉजिकल कॉम्प्रोमाइजेस किसने किए, सत्ता में रहने का काम किसने किया, जनता देख।
सियासी वार पलटवार चलता रहेगा, लेकिन आप लोगों के सामने जो सबसे बड़ी चुनौती है लोकसभा चुनाव 2024 और उसके ठीक कुछ महीनों बाद विधानसभा का चुनाव, इस फैसले से आज जो भी महाराष्ट्र में जो सियासी उथल पुथल हुआ है, इसका आप क्या देखते हैं कि रिपरकशंस क्या होंगे इन दोनों चुनाव?
रेपरकशंस कुछ नहीं होंगे, हमारे जनता का और बहुमत मिलेगा, हम फिर से सत्ता में आएंगे, जनता के विश्वास जीत कर आएंगे। और मैं एक और चीज़ आपसे कहूँ, जब से ये आए हैं सत्ता में, महाराष्ट्र में कोई भी बाय इलेक्शन नहीं हुआ है। इलेक्शन कमीशन को मुंबई हाई कोर्ट ने ये निर्देश दिया था कि मार्च में एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की डेथ हुई थी, अनफॉर्चुनेट डेथ पुणे में, उसका चुनाव इमीडिएटली रखना चाहिए। इलेक्शन कमीशन ने वो नहीं किया, इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट भागी, उस पर स्टे ऑर्डर लेकर आए कि इलेक्शन नहीं होना चाहिए। ना एक सेकेंड, ना बाय इलेक्शन हुआ है, ना लोकल बॉडी इलेक्शन हुआ है, यहाँ तक कि यूनिवर्सिटी इलेक्शन नहीं हुआ है। तो जनता किसके साथ है वो हमें पता है। पर वही मैं कहूँगी, हम बहुमत से आएंगे, जनता का विश्वास जीत कर आएंगे और जिन लोगों ने गद्दारी की है उनको धूल चटाने का काम देश महाराष्ट्र की जनता करेगी।
लेकिन एक एक उम्मीद की किरण आपके लिए भी और अच्छी बात ये आपके लिए भी हुई, क्योंकि शिंदे गुट चाह रहा था कि चौदह जो विधायक हैं उनकी अयोग्यता की मांग कर रहा था, उसको भी तो स्पीकर ने खारिज कर दिया ना, तो ये भी तो छोटी जीत हुई।
नहीं नहीं, ये जीत नहीं है, ये उनके लिए फेस सेवर है बीजेपी के लिए। वो जानते हैं अगर अपात्र कर दिए होते ना, महाराष्ट्र की जनता ने भारतीय जनता पार्टी को एक सीट लोकसभा में नहीं दी होती, एक सीट। और मैं ये विश्वास से, कन्विक्शन से, and with all due respect to various courts and various agencies कह सकती हूँ। तो उन्होंने अपना फेस सेविंग काम किया है कि और सिंपैथी ना मिले और गलत काम ना हो और इतने हद तक ना गिर जाएं, इतने हद तक ना गिर जाएं कि संविधान का मजाक बना दें।
आपके पार्टी की संविधान की अगर हम बात करें तो उद्धव बाला साहब ठाकरे आ, आ, की हम बात करें तो बाला साहब ठाकरे जब थे उन्होंने ही उन्नीस सौ निन्यानवे में संविधान बनाया कि पार्टी का जो प्रमुख होगा उसके पास सारी ताकत नहीं होगी, बल्कि डिसेंट्रलाइज करने का काम उन्होंने किया था। और उन्होंने कहा था कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी जो होगी वो जो फैसले लेगी वो मान्य होंगे। और आ, जो सबसे आधार माना गया है, स्पीकर ने भी इसको आधार माना गया है कि 2018 का जो आपका संविधान है इलेक्शन कमीशन में तो वो गया ही नहीं, उसको मान्य ही नहीं माना है, 1999 का ही संविधान को मान्य माना गया है।
1999 में कुछ निर्णय लिए गए जब बाला साहेब ठाकरे जी पक्ष प्रमुख थे। 2018 में नए पक्ष प्रमुख बने। जन वहाँ जो पार्टी के लीडरशिप है, पार्टी के कार्यकर्ता हैं, पार्टी के नेशनल एग्जीक्यूटिव मेंबर्स हैं, जिसमें खुद EknathShinde शामिल थे, उन्होंने ये निर्णय लेकर उनको ये भरोसा जताया था। अगर वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ तो सबसे पहले अगर उसे तकलीफ थी तो इलेक्शन कमीशन को मूव कर सकते थे, नहीं किया। रही बात रिकॉर्ड ना होने की, तो सवाल इलेक्शन कमीशन का जो मैंने पहले भी पूछा, जो ए बी फॉर्म साइन हो रहे थे वो किस आधार पे आपने उसको मान्यता दी? उद्धव जी ही कर रहे थे, फिर उद्धव जी ने मैंडेट किया कि अनिल देसाई जी करेंगे, तो वो भी आपने मान्यता दी। आपका जो भी लाइन ऑफ कम्युनिकेशन था वो उद्धव जी के साथ था। अगर intra party democracy election commission को किसी तरीके से नहीं लग रही थी, जो अभी उनको याद आ गई है, तो वो इलेक्शन कमीशन को सवाल पूछने चाहिए थे, है ना? तो अगर आपके पास ये रिकॉर्ड नहीं था और रिकॉर्ड के खिलाफ काम हो रहा है, 1999 के कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ काम हो रहा है, तो इलेक्शन कमीशन क्यों हाथ पे हाथ रख कर बैठी थी? तो इलेक्शन कमीशन को क्या हम कहें, ताला लगा लीजिए। मैं ज़्यादा इस पे बोलना नहीं चाहती हूँ क्योंकि इतना एपरेंट हो गया है कि एजेंसीज का दुरुपयोग कर कर सत्ता में रहने का काम हो रहा है। और ये संविधान, ये सवाल इलेक्शन कमीशन को नहीं है। आने वाले इतिहास में इलेक्शन कमीशन का क्या रोल पाया जाएगा, जो काले अक्षरों से आपका नाम लिखा जाएगा, उसका आप ध्यान रखें।
इलेक्शन कमीशन पर ही आप सवाल उठा रही हैं, ठीक है। आखिरी सवाल है, लीगल बैटल,
नहीं उठाना चाहिए, नहीं उठाना चाहिए।
लीगल बैटल यानी कि संवैधानिक लड़ाई और जनता के बीच जो जाने की आप लड़ाई की बात करी आपने शुरू में, कैसे करेंगे वो? क्या होगा आपका लाइन ऑफ डिफेंस, क्या होगा, आप कैसे आगे बढ़ेंगी इस लड़ाई के लिए?
नहीं, लड़ाई तो बहुत स्पष्ट है कि आज महाराष्ट्र की जनता उन लोगों के साथ खड़ी होगी जिन्होंने अपना खुद का आइडियोलॉजिकल कॉम्प्रोमाइज़ किया। उन्होंने क्लियरली बता दिया कि उनकी एक ही आइडियोलॉजी है, पावर में रहने की। धन बल, सत्ता बल का दुरुपयोग कर कर आपने सत्ता बना ली। इलीगल, अनकॉन्स्टिट्यूशनल, इमोरल जो आपको सुप्रीम कोर्ट ने कहा उसको भी आपने मान्यता दे दी। तो हमारा जो होगा ये है कि क्या युवाओं को रोजगार मिले, क्या महाराष्ट्र में इंडस्ट्रीज आई? क्या महाराष्ट्र में भ्रष्टाचार खत्म हुआ? क्या महाराष्ट्र में महिलाओं को इंसाफ मिला? क्या महाराष्ट्र में किसानों को इंसाफ मिला? सूखा पड़ा है, बाढ़ कहीं कहीं हो रही है, आप वहाँ पे जाते भी नहीं हैं, आप दावोस जाएंगे, आप यहाँ जाएंगे, वहाँ जाएंगे, पर सारी जो इंडस्ट्रीज महाराष्ट्र के साथ एमओयू साइन किया है वो दूसरे राज्यों में जा रही हैं। जो सेंटर से सपोर्ट मिलना चाहिए था वो नहीं मिल रहा है। तो ये सारे सवाल जनता भी समझ रही है, वो ही हम लेकर जाएंगे।
तो आज के फैसले का आपको नहीं लगता कि जो इंडिया गठबंधन में सीट शेयरिंग की बात हो रही है तो इसका कुछ फसल जो है वो असर पड़ेगा निगोशिएशन में? क्या आप लोग कुछ कमजोर जो नहीं दिखेंगे?
हम कमज़ोर नहीं और मजबूत हुए हैं। आपको कहीं गलतफहमी हो रही है। कमज़ोर पता है क्या हुआ है इस निर्णय के बाद? कमज़ोर देश का संविधान हुआ है, कमज़ोर देश का सुप्रीम कोर्ट हुआ है, कमज़ोर देश की प्रजातंत्र हुई है। कमज़ोर जो हुआ है देश में जो प्रिंसिपल्स हैं गवर्नेंस के वो कमज़ोर हुए हैं। पार्टी तो मजबूत होगी, क्योंकि पार्टी जो मजबूत बनती है वो जनता बनाती है, और जनता का विश्वास हमारे पास रहेगा, ये मुझे पूरा पूरा भरोसा है।
ठीक है, शुक्रिया बात करने के लिए। तो देखिए, ये है Priyanka Chaturvedi, जिनका साफ तौर पे कहना है कि जनता की कोर्ट में ये लड़ाई लेकर के जाएंगे और जनता की अदालत में जब हम जाएंगे तो उसके लिए हमारी जो पार्टी है वो पूरी तरीके से मजबूत है। कैमरा पर्सन मनीष खैर के साथ अहमद बिलाल, ABP NEWS, दिल्ली।